Hello students, welcome back to physics class. Students, आज हम यहाँ पे नेक्स्ट अपना सीक्वेंस करेंगे, ठीक है। और जो आपका है ANALYSIS OF TRIANGULAR WAVE, ठीक है। ये दो तीन हमारे पास है, जैसे साटूथ वेव है, RECTANGULAR WAVE है, TRAINGULAR WAVE है, half wave rectifier, full wave rectifier, ये चीज़ें हमें इसके अंदर समझनी है, ठीक है। और उनके एनालिसिस के लिए एक पर्टिकुलर आपको फंक्शन फाइंड आउट करना है जिसका आपको ये रिजल्ट देना है कि भाई ये वाला ये बन गया हमारा, ठीक है। जैसे मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर बताया था कि आपके पास A naught, A N and B N की वैल्यू जब आप पुट करते जा रहे थे, साइन के फंक्शंस आ रहे थे बार बार में, तो उनको जब आपने ड्रॉ किया तो आपको पर्टिकुलर क्या मिल गया वहाँ पे, वो फंक्शन मिल गया। तो उसके लिए आपको ज़्यादा हेडेक लेने की जरूरत नहीं है एग्जाम के अंदर कि आप उसको ड्रॉ करके आओ, ये, आप जस्ट सीधा लिखोगे उसके अंदर कि भाई ये हमारे पास फॉर्म बन जाएगी इन द फाइनल के अंदर, ठीक है। इसी तरीके से इसके अंदर देखो हम नेक्स्ट कर रहे हैं, इसके अंदर सेकंड वाला कर रहे हैं, इसके अंदर ANALYSIS OF A TRIANGULAR WAVE, ANALYSIS OF A TRIANGULAR WAVE, ठीक है। हमें ये करना है। देखो इसके अंदर क्या करते हैं, ANALYSIS OF THE TRIANGULAR WAVE। आपको पता है कि जो TRAINGULAR WAVE है वो एक ट्रायंगल बना के चलना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये पहले इंक्रीज करी थी, फिर डिक्रीज करी थी, फिर इंक्रीज करी थी। जिस पोर्शन के अंदर अगर ये पॉजिटिव में इस तरीके से इंक्रीज कर रहा है तो नेगेटिव में ऐसे इंक्रीज करेगा। अगर आप इसका फंक्शन लेके चल रहे हो बेटा कि जीरो पे ये है और टू पाई पे ये है और कितने पे ये है, पाई पे ये है, इसका मतलब नेगेटिव ऑफ पाई के ऊपर आपको क्या मिलना चाहिए, ये यहाँ मिलना चाहिए। तो अब हमें ये ज़ीरो टू टू पाई की वजह हम क्या करते हैं, माइनस पाई टू ज़ीरो और ज़ीरो से पाई के ऊपर कर देते हैं। बात तो वही आ रही है ना, ये वाली और ये वाली है ना, बात तो वही आ रही है। तो हम क्या करते हैं इसके अंदर ये वाला फंक्शन ये वाला कंसीडर करके चलेंगे, क्योंकि हमारे पास जो फोरियर की सीक्वेंस है वो हमने इजी वाली माइनस पाई टू पाई वाली कैलकुलेट कर रखी है। तो मैं जीरो से टू पाई वाली क्यों लेके चलूँ, है ना। जब मेरे पास एक चल रही है, मैंने एक वो ध्यान में रख रखी है कि इसको ऐसे करके ऐसे पुट कर देना है, तो हम एक ही सीक्वेंस को क्यों ना याद रखें। तो वही सीक्वेंस को याद रखने के लिए हम क्या करते हैं, इसके अंदर यहाँ पे माइनस पाई टू ज़ीरो चल देते हैं और ज़ीरो से लेके पाई तक चल देते हैं, तो ही हमारे पास क्या आ जाएगी, वो फॉर्म हमारी आ जाएगी। जस्ट हमें इतना ही उसके अंदर करना है। और मेरे को अपनी जो मैंने ध्यान में रख रखी है fourier series हमारे पास माइनस पाई टू पाई वाली, मेरे को उसमें कोई अल्ट्रेशन करने की नीड ही नहीं होगी, है ना। मैं सीधा इसके अंदर इसको पुट कर दूंगी। अगर इसके अंदर पुट करना है तो पहले मैंने जिससे उसके बारे में लिखवाया था थोड़ा, वो थोड़ा आप लिख लो इसके अंदर, ताकि हम उसको आगे एक्सीड वो प्रोसीड कर सकें, ठीक है। लिखो, let the function f of x represent a triangular waveform. It can be represented in the interval of minus pi to pi such as, कैसे देखो फंक्शन लिखना, देखो बेटा यहाँ देखो हमारा जो पहले वाला बन रहा था वो ऐसे बन रहा था, इसका मतलब x जो मेरा चेंज हो रहा है इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, तो मैंने जस्ट हर जगह इसका एक ही एम्पलीट्यूड कांस्टेंट आ रहा था ये वाली वैल्यू के कॉरस्पॉन्डिंग, तो मैं उसी से उसको मल्टीप्लाई कर दिया। लेकिन अगर मैं यहाँ देखूँ तो मुझे ये पता चल रहा है ये तो लीनियरली इंक्रीज कर रहा है। कैसा कर रहा है बेटा, लीनियरली इंक्रीज कर रहा है। लीनियरली यानी कि वन है तो इसकी वैल्यू वन है, टू है तो इसकी वैल्यू टू है, लेकिन एक फिक्स्ड उसमें उसको इंक्रीज करवाया जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि हम ये लिख सकते हैं कि यहाँ पे तो कोई एक मल्टीपल ऑफ एक्स है और इस साइड लेके चलूंगी तो माइनस मल्टीपल ऑफ एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब मैंने दो उसमें इसको वो कर दिया कि माइनस ऑफ एक्स अपने पास कहाँ आएगा, जब मैं माइनस पाई से लेके कहाँ चलो जीरो तक, ठीक है। और प्लस का फंक्शन कब आएगा, जब मैं जीरो से लेके कहाँ चल रही हूँ, पाई तक का चल रही हूँ, ठीक है। समझ में आ गया कि मेन क्या है आपका, ये माइनस ऑफ एक्स और प्लस का एक्स है, ठीक है। एक तो एक मैं मैंने कांस्टेंट लेके चल रही हूँ कि भाई जैसे वन का इंटरवल आप लेके वन वन का इंटरवल लेके बता रहे हो कि वन यहाँ है तो वन यहाँ है, फिर वन प्लस वन कर दिया टू यहाँ है तो टू यहाँ है, इस तरीके का जस्ट एक कांस्टेंट लिए इसके साथ मल्टीप्लाई करने के लिए, ठीक है, कि किस उसे वो लीनियरली इंक्रीज कर रहा है और यहाँ पे भी नेगेटिव में किस उसे लीनियरली इंक्रीज कर रहा है, इसलिए मैंने ये एक कांस्टेंट यहाँ पे ले लिया है और फंक्शन मेरे पास ये बन गया है। समझ में आया आपको अब, ठीक है। अब वो इससे क्लियर हो गया है आपको, इसको देख के ही आप यहाँ पे अपना पेपर में भी इस चीज़ को अच्छे से बता सकते हो, ठीक है। अभी कहता है अगर ऐसे है तो हमें तो इस फंक्शन को कैसे लिखना है, fourier series के फॉर्म में बताना है ना कि फंक्शन आ क्या गया आपका, साइन या कॉस या ए नॉट की फॉर्म में वैसे बताना है, तो fourier series को कंसिडर कर लो, ए नॉट ए एन और बी एन की वैल्यू को कैलकुलेट कर लो, उसको वहाँ पुट कर दो और फिर पूरा फंक्शन निकाल दो उसको, बस वही प्रोसेस हमारे पास चलेगा दोबारा, है ना। वही प्रोसेस अगर दोबारा करना है तो इसका मतलब लिखेंगे कि from fourier series f of x is equal to कितना आपका ए नॉट प्लस में summation n is equal to one to infinity a n cos of n x plus में b n sine of n x, ठीक है। Now we have to find out the coefficient a naught, a n and b n, and all we know that the formula for the a naught is equal to 1 upon में 2 pi integration minus pi to pi f of x dx, and the formula for the a n is equal to 1 by pi minus pi to pi F of x cos of nx into dx, and the formula for the bn is equal to 1 by pi integration minus pi to pi f of x sin of nx dx. ठीक है, now we have to put these functions in these intervals so that we can easily calculate the integration of that function, and then just putting the value we can get the result of it, है ना। हमें क्या कर, मिल जाएगा, उसका रिजल्ट मिल जाएगा इन वैल्यूज़ को इसके अंदर पुट करने के बाद। तो हमें क्या करना है, जस्ट इसकी वैल्यू को पुट कर देना है यहाँ पे, ठीक है। तो हम पहले ए नॉट की वैल्यू को फाइंड आउट कर लेते हैं वन बाई टू पाई, और यहाँ पे क्या करते हैं, इसको माइनस पाई टू ज़ीरो कर देते हैं और पहले फंक्शन की वैल्यू को पुट कर देते हैं। माइनस का ए तो मैं बाहर निकाल देती हूँ एक्स, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, ओनली डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अगर ओनली मैंने इतना लिखा है और प्लस में दूसरा फंक्शन लिखूंगी तो वन बाई टू पाई, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, ज़ीरो टू पाई हो जाएगा। ए को फिर से बाहर निकाल लेती हूँ, यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक्स डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अभी कहते हैं जस्ट इसको इंटीग्रेट करो और वैल्यू को फाइंड आउट कर लो, ठीक है। मेरे को पता है कि ए बाई टू पाई तो वैसे ही बाहर निकल रहा है, एक्स का स्क्वायर बाई टू मेरे पास आएगा तो टू टू फोर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कितना आ जाएगा, ओनली एक्स का स्क्वायर, ठीक है। एक्स के स्क्वायर की वैल्यू को पुट करो, एक्स के स्क्वायर को पुट कर रहे हो आप, एक बारी कर रहे हो माइनस पाई टू जीरो के अंदर और एक बारी एक्स के स्क्वायर को पुट कर रहे हो जीरो टू पाई, ठीक है। अगर ऐसे कर रहे हैं तो ए बाई फोर पाई, यहाँ पे देखो ज़ीरो तो ये हो गया और माइनस में पुट कर रहे हो और माइनस की ही वैल्यू पुट कर रहे हैं तो ओनली पाई का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। इसके अंदर कर रही हूँ मैं, एक मिनट, ये एक्स का स्क्वायर है, ठीक है, और नेगेटिव उसमें ये जारी है, ठीक है। और एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे माइनस और था, यहाँ माइनस और था तो माइनस माइनस ये कितना हो जाएगा प्लस, प्लस में ये वैल्यू पुट कर रही हूँ तो ये कितना हो जाएगा पाई का स्क्वायर, और ये कितना हो जाएगा माइनस के जीरो, तो यानी कि टू पाई का स्क्वायर हो जाएगा। टू से एक ही कट गया, पाई से एक पाई कट कैंसिल आउट हो जाएगा। इसका मतलब जो ए नॉट की वैल्यू है वो ए पाई बाई टू हमारे पास आ जाएगी, ठीक है। समझ में आ गया ना ये। अब क्या करना है हमें, ए एन और बी एन की वैल्यू को भी फाइंड आउट करना है। तो एन ए एन की वैल्यू के लिए लिखिए कि ए एन की वैल्यू के लिए कितना हो जाएगा वन बाई पाई, ठीक है। Integration minus pi to zero के लिए लिख लेती हूँ और माइनस ऑफ ए मैं बाहर निकाल लिया कॉस, और यहाँ पे f of x cos of n x होता है तो यानी कि यहाँ कितना हो जाएगा cos of n x into d x plus में यहाँ कितना हो जाएगा ए, ये जीरो टू लेके पाई आपका हो जाएगा x cos of n x d x हो जाएगा। अब जस्ट हमें इसको कैलकुलेट करना है और आपको पता है अगर मेरे को इसको कैलकुलेट करना है, एक्स इसके अंदर आ गया तो ये सिंपल तो कैलकुलेट होगा ही नहीं। इंटीग्रेशन के अंदर आपको पता है अगर एक्स और एफ ऑफ एक्स या ई की पावर एक्स आता है उसको कैसे आईलेट फॉर्मूले से वो करते हैं। इसका मतलब आईलेट कब लगता है आपका, जब आप इंटीग्रेटिंग पार्ट्स करते हो, राइट।
है ना, u into we integration का फॉर्मूला लगेगा। U into we integration क्या कहता है, जिसका डिफ्रेंशिएशन इजी होता है उसको फर्स्ट फंक्शन मान लो, ठीक है, जो मतलब रिड्यूस करने लायक हो उसको फर्स्ट फंक्शन मान लो और दूसरे वाले को सेकंड मान लो, ठीक है। तो first function as it is, second का इंटीग्रेशन माइनस में ऑल द इंटीग्रेशन में फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन सेकंड का इंटीग्रेशन, फिर उसको सॉल्व कर दो, यही था इसका मतलब। इन दोनों के अंदर इसको मैं फर्स्ट फंक्शन मानूंगी, इसको मैं सेकंड फंक्शन मानूंगी, ऐसे ही इसमें इसको फर्स्ट फंक्शन और इसको सेकंड फंक्शन मान के इसको इंटीग्रेट करने वाले हैं हम, ठीक है। तो वन बाई पाई और यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस का ए मैंने बाहर ले रखा है, इसको करूँगी तो x as it is, cos का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, sine of n x divided by n अपने पास आ जाएगा। इसकी लिमिट अगर हम लेके चलेंगे तो बेटा कितनी आएगी आपकी, minus pi to zero, minus में होल द इंटीग्रेशन के अंदर आपके पास कितना आएगा, होल द इंटीग्रेशन के अंदर फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन यानी कि एक्स का डिफ्रेंशिएशन तो वन हो जाएगा, इसका अगेन मेरे पास साइन आ जाएगा, sine n x divided by n और लिमिट वही माइनस पाई टू लेके जीरो हो जाएगी, इंटू में डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। ये तो मेरे पास एक पोर्शन हो गया, प्लस में कितना हो जाएगा ये मेरे पास वन बाई पाई, अगेन हम इसको सॉल्व करते हैं दूसरे के लिए, यहाँ ए हो जाएगा, ठीक है, ए हो जाएगा, इसका करूँगी तो x और ये भी कितना आ जाएगा sine of n x by n, और ये लिमिट मेरे पास यहाँ वाली, ठीक है, ये कितनी हो जाएगी जीरो से लेके पाई माइनस में मेरे पास कितना हो जाएगा इंटीग्रेशन मेरा कितना जीरो से पाई, फर्स्ट का तो वन हो जाएगा, साइन एन एक्स बाई कितना हो जाएगा एन इंटू में डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व कर देते हैं, सॉल्व करने के बाद पता है हमें ए बाई पाई तो मेरा बाहर ही आ जाएगा, ठीक है, ये जीरो हो जाएगा, पाई पे ये जीरो हो जाएगा, इसका मतलब ये टर्म तो मेरी वैसे ही जीरो है, अब सिर्फ ये बचेगी, ठीक है। इसको लिखने के लिए मैं लिख लेती हूँ यहाँ पे माइनस का मेरे पास कितना हो जाएगा और माइनस माइनस ये कितना हो जाएगा प्लस, प्लस का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा आपका वन बाई एन और यहाँ पे minus pi to zero sine n x into में डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ से देखो बेटा, यहाँ पे दोबारा इसके ऊपर चलूँगी तो ये टर्म अगेन मेरे पास जीरो हो जाएगी और ए बाई पाई मैं बाहर निकाल ही चुकी हूँ, यहाँ पे जस्ट ये कैसी आ जाएगी आपकी नेगेटिव के अंदर आ जाएगी, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा माइनस के one by n integration zero से पाई, यहाँ कितना हो जाएगा साइन एन एक्स इंटू में डी एक्स हो जाएगा। अब जस्ट इसका इंटीग्रेशन करना है हमें, ठीक है, और यहाँ से एन भी बाहर आ सकता है तो मैं ए बाई एन पाई को बाहर निकाल लेती हूँ, साइन का इंटीग्रेशन माइनस में cos n pi by n हो जाता है, लिमिट मेरे पास माइनस पाई टू ज़ीरो हो जाएगी और यहाँ पे माइनस में इसका इंटीग्रेशन फिर से मेरे पास माइनस में आएगा तो माइनस में cos of n x यहाँ पाई नहीं एन एक्स आएगा क्योंकि पाई की तो वैल्यू पुट होएगी, है ना, बाई एन हो जाएगा और ये जीरो टू पाई हो जाएगा। अब जस्ट क्या करना है, जो हमने यहाँ लिखा है इसकी वैल्यूज़ को यहाँ पुट कर देंगे और उसको सॉल्व कर देंगे, ठीक है। इसको सॉल्व करने चलेंगे तो ए बाई एन पाई यहाँ कितना हो जाएगा, देखो जीरो करेंगे तो माइनस का वन आ जाएगा, ठीक है। इसको करूँगी तो यानी कि यहाँ पे पुट करूँगी तो माइनस माइनस ये तो प्लस हो गया और कॉस ऑफ एन पाई आ जाएगा, यहाँ पे माइनस तो कैंसिल हो जाएगा उसमें, ठीक है, माइनस का ये रिजल्ट है, ठीक है। फिर इसके लिए करूँगी तो मैं कितना आ जाएगा मेरे पास माइनस के कॉस एन पाई, इसके लिए करूँगी तो कॉस प्लस माइनस का वन, माइनस माइनस प्लस का वन आ जाएगा, तो मैं माइनस इसको कॉमन लेके इसको प्लस कर देती हूँ। इसको प्लस करके लिखूंगी तो मेरे पास पूरी क्वांटिटी कितनी आएगी, माइनस वन प्लस में कॉस ऑफ एन पाई, और इसका माइनस मैंने बाहर ले लिया तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा cos of n pi minus के वन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ट्वाइस टाइम ये हो गया, ट्वाइस टाइम माइनस हो गया, टू फिर से बाहर आ गया, टू फिर से बाहर आ गया और एन एन यहाँ पे था, इसका मतलब ये एन स्क्वायर हो जाएगा, तो इसका मतलब minus a two a by n square pi, ठीक है। और यहाँ रिजल्ट कितना हो जाएगा आपका वन माइनस में cos of n pi, n pi को आपको पता माइनस वन की पावर एन लिख सकते हैं। इसका मतलब अगर ये अब फिर से ऑड हुआ तो मेरे पास रिजल्ट आएगा इवन आएगा तो फिर मेरे पास ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब मेरे पास ए एन का जो रिजल्ट आया वो आ, अभी ये अगर ऑड हुआ तो ये टू हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, मतलब minus four a by n square pi, ठीक है। ये मेरे पास एक रिजल्ट आता है इसके अंदर, ठीक है। और इसके अंदर फोर, इसके अंदर ये वाला रिजल्ट आ जाएगा और दूसरे वाला कितना आ जाएगा आपका, यही आ गया ना इसके अंदर, ठीक है। और दूसरे वाला अगर वो कर दिया तो ये ज़ीरो बन जाएगा, तो इसका मतलब ये किसके लिए है, for odd value of n, ठीक है। और ये किसके लिए हो जाएगा, for even value of n, ठीक है। इतना हमें करना था। अब हमें क्या करना है, बी एन की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। बी एन की वैल्यू को अगर हमें फाइंड आउट करना है तो बी एन के लिए वही चीज़ लिखेंगे, one by pi integration minus pi to pi और यहाँ हमारा f of x sine of n x into में डी एक्स, ठीक है। इसके लिए क्या करना है बेटा, यहाँ देखो वन बाय पाई, ठीक है, और ये पूरा ब्रैकेट के अंदर कर दिया मैंने minus pi to zero, minus a मेरा कॉमन आ जाएगा, x sine of n x into d x हो जाएगा और प्लस के ए बाहर आएगा और zero to pi x sine of n x d x, ठीक है। अगर यहाँ कॉस वाले फंक्शन में ये दोबारा से कॉस आके वैल्यू दे रहा है ना, इसका मतलब साइन वाले फंक्शन में दोबारा से अब साइन आने वाला है और साइन के अंदर इन दोनों वैल्यूज़ के ऊपर फिर वो जीरो होने वाला है। ध्यान से देखो, देखो ये कितनी बढ़िया बात बता रही हूँ मैं, ध्यान से देखो। कॉस का फंक्शन था, लास्ट में कॉस में ही रिजल्ट आया है, जिसकी वजह से वैल्यू पुटिंग के ऊपर रिजल्ट मिल गया है। साइन का फंक्शन है, लास्ट में साइन ही फॉर्म आने वाली है, जीरो से पाई की लिमिट में फिर वो जीरो हो जाता है, जिसकी वजह से सारा रिजल्ट जीरो हो जाएगा।
समझ रहे हो ना, जिसकी वजह से सारा रिजल्ट ज़ीरो हो जाएगा। तो अगर सारा रिजल्ट ज़ीरो हो गया तो ये अपने पास कितना आ गया, फिर से ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब बी एन की वैल्यू कितनी होगी, ज़ीरो, ठीक है। ध्यान दे रहे हो कि नहीं, यहाँ पे एक ओनली एक्स है, तब ये इसके साथ मल्टीपल में ये है तो सारा ज़ीरो आ रहा है, ज़ीरो पे ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, और वन के ऊपर उस पर वो आ जाएगा। यहाँ पे मैंने सारा देखो एक्स को बाई पार्ट्स करके खोला भी है, फर्स्ट वाला पोर्शन तो वो कैंसिल ही हो गया, दूसरा जो इंटीग्रेशन आया वो फिर दोबारा से यही दे जाएगा, ठीक है, और इसका रिजल्ट कितना आ गया, ये आ जाएगा। अब हमें यानी कि दो वैल्यूज़ मिली हैं ए नॉट और ए एन की। इसका मतलब ये कैसा फंक्शन है मेरा, आ, मतलब जैसे एक्स पे तो वो एक्स उसमें और माइनस उसमें वही, मतलब वो रिजल्ट आ जाएगा अगर मैं उसकी लिमिट को चेंज कर दूंगी, माइनस पाई को प्लस पाई में और पाई को माइनस पाई में, तो मेरे पास यही रिजल्ट आ जाएंगे जो मेरे पहले थे, ठीक है, अगर ऐसे उसमें कर रही हूँ तो। हम्म तो ये कहता है अगर ऐसा है तो हमें इवन वाले ही निकालने पड़े, तो यानी कि एफ ऑफ एक्स मेरे पास कौन से आए, एक तो A N A naught plus में summation n is equal to one to infinity A n cos of n x का ही रिजल्ट आया, जहाँ पे ए नॉट की जो वैल्यू आई थी हमारे पास, ए नॉट की वैल्यू आई थी ए पाई बाई टू और माइनस में हमारे पास इसकी ए एन की माइनस में आई है ना कितनी, four a by n square pi, और कॉस की कितनी हो जाएगी कॉस ऑफ एन एक्स, और यहाँ पे समीशन लगा देती हूँ n is equal to one to infinity. अब इसकी वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं, ए पाई बाई टू माइनस में यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास फोर ए बाई पाई, ठीक है, एन स्क्वायर की वैल्यू को पुट करते जाइए, एन की वैल्यू को वन टू थ्री। अब हमें पता है इवन के लिए तो वो रिजल्ट देगा नहीं, सिर्फ ऑड ऑड के लिए रिजल्ट है, तो सिर्फ ऑड ऑड पुट करेंगे, तो cos of one x upon में वन का स्क्वायर प्लस में वन बाई थ्री का square cos of three x plus में वन बाई फाइव का square cos of five x and plus में सो ऑन, ठीक है। अगर आप इनका सबका सीक्वेंस निकालने लगे तो आपको नहीं पता चलेगा कि कैसे साइन और कॉस के आप निकालने लग रहे हो, तो इसीलिए आप जस्ट इसके अंदर क्या करोगे, रिजल्टेंट फॉर्म करोगे और रिजल्टेंट के अंदर क्या दिखाओगे, इस तरीके की चीज़ें दिखा के आओगे, ठीक है, कि ये हमारे पास रिजल्टेंट ऐसे और फिर यू करके अपने पास आ गया, ठीक है। जहाँ पे ये वाला जो टाइम है वो मेरा टी बाई टू यानी कि पाई पाई के ऊपर ये आया है और ये मेरा टी टाइम इंटरवल के अंदर आया था, ठीक है। तो ये मैंने टी और किसकी फॉर्म में आपको दिखा दिया, वाई के फॉर्म में मैंने इस फॉर्म को दिखा दिया, ठीक है। तो यहाँ तक अपने पास क्या होता है, अपना आज का ये पूरा कंप्लीट होता है, ठीक है। कल वाले उसके अंदर क्या करेंगे हम, half wave and full wave rectifier को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। जैसे ये मैंने आपको हाफ हाफ करके दिया है, ऐसे ही वो मैं बना दूंगी, ठीक है। और अगर करना चाहते हो तो अभी बता दो, ठीक है, करें या कल करें, ठीक है। हाफ वेव रेक्टिफायर तो कर लेते हैं, फुल वेव रेक्टिफायर आप कल कर लेंगे या कल ही कर लेते हैं, ठीक है, आ, कल कर लेते हैं। Thank you for watching this video and keep sharing with your friends. Thank you so much.